तबादले और प्रभार में परिवर्तन रितुराज रगुवंची बने धंसरी कलेक्टर आईयस अधिकारियों के साथ चार आईयस अधिकारियों के तबादले कल से शुरू होगा मद्प्रदेश वधान सभाका शीत कालीन सत्र सर्वदली बाठक में बनी सहमती विधान सभाद द्यक्ष गरीश गौतम के अधिक्षता में हुई बाठक सत्र के हंगामेदार रहने के आसा 36 गण में आरक्षन पर नहीं थम रही सियासत कल दिल्ली में राश्टपती से मुलाकात करेंगी राजपाल CM भुपेश ने कहा राजपवन में विधैक रोकने बाला कोई और पूर्श सीम कमलात और दिग्वजे सिंगने की CM शिवरास से मुलाकात कौंग्रिस कारेकरताओं पर दर्ज मुकदमों को लेकर की चर्चा मुलाकात के बाद बोले दिगवजे सरकार में हमारी बात नहीं मानी तो चलाएंगे जेल भरो आंदोल दिलदार अनसारी ने पत्नी रिबीका पहाडिन की हत्या कर किये 50 से ज़ादा तुकड़े जारखंड में आफ्ताब से भी ज़ादा कायर निकला दिलदार दूसरी शादी को लेकर घर में होते थे ज़गड़े दोनों ने एक महीने पहले की थी लब मैरेज पता और भाई ही निकले संजु के हत्यारे बिलासपुर के संजु हत्याकांड में बड़ा खुला साब पुलिस ने पता बेटे समेट एक और आरोपी को किया गिरफ्ता पलता निमंत्री नर्तम मिश्रा ने दीप पुलिस टीम को बढ़ाए